जी हेलो भाई, गुड मॉर्निंग, नमस्कार भाई आप सभी को। जी संध्या माथुर जी, शिल्पी क्लासेस, छोटू सिंह, शमशाद सैफी, प्रिया गुप्ता जी भाई most welcome, most welcome, most welcome. जी भाई आप सभी को सुप्रभात, नमस्कार। मैं रवि चौधरी आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार notebook academy पर, और उम्मीद करता हूं भाई आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बिंदास होंगे, एकदम लाजवाब और जबरदस्त होंगे। भाई माफ़ी चाहता हूं, थोड़ा सा टेक्निकल इशू की वजह से ये क्लास हमारी थोड़ी सी लेट हो गई है, ठीक है जी। तो भाई अब सभी साथी मेरे एक बार लाइव जुड़ जाएंगे, एक बहुत ही शानदार सेशन की एक शुरुआत होने जा रही है। और आज हम प्रैक्टिस सेट नंबर कौन सा करने जा रहे हैं, तो मेरे भाई प्रैक्टिस सेट नंबर, इससे पहले हम 20 प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं और आज जो हमारा प्रैक्टिस सेट है मेरे भाई वो प्रैक्टिस सेट नंबर है आपका 21। कौन सा है? 21। ओके, क्लियर है भाई आप सभी को? आप कहेंगे जी। तो प्रैक्टिस सेट नंबर मेरे भाई कौन सा? 21। जी भाई राकेश कुमार जी मेरे भाई गुड मॉर्निंग। राकेश कुमार सभी एग्जाम के लिए सफिशिएंट है मेरे भाई जी। DSSSB even आप किसी भी वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें कि मैथ सेक्शन पूछा जाता है, यानी आपका मैथ्स आता है, तो भाई ये उन सभी एग्जाम के लिए बेनिफिट रहेगी। आप जानते हैं भाई मैथ अपने आप में एक अल्टीमेट सब्जेक्ट है, और अब मैथ को अगर आप थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे तो मैथ के साथ साथ आपकी रीजनिंग भी क्लियर होगी, क्योंकि रीजनिंग में बहुत सारी चीजें मैथ से ही कनेक्टेड होती हैं। ओके, तो मेरे भाई बिल्कुल मैथ्स पर आप बिल्कुल फोकस के साथ रहिए, एकदम अच्छे तरीके से आप तैयारी को अपनी को जारी करते रहिए, ठीक है जी भाई। ये मत सोचिए कि कट ऑफ कितनी जाएगी, क्या होगा क्या नहीं होगा। तो भाई ऑलरेडी हम 10 मिनट लेट हैं, तो मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा और हम सीधे चलते हैं क्वेश्चन की तरफ, ठीक है जी मेरे भाई। तो भाई सभी साथी एक बार सेशन को शेयर कर देंगे अपने सारे दोस्तों में, सारे अपने जितने भी तुम्हारे रिश्तेदार नातेदार जहां जहां हैं सब जगह फैला दो भाई। जो भी बच्चा तैयारी कर रहा है सारे बच्चों तक इस बात को पहुंचा दो। चलिए, तो आज की क्लास का पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने ये रहा, ठीक है। एक बहुत ही शानदार क्वेश्चन मेरे भाई। In the given figure if PQ 13 centimetre, PR 12 centimetre है, the sine theta plus tan theta का मान बताओ। बहुत ही शानदार क्वेश्चन, ओके जी भाई, बहुत ही शानदार क्वेश्चन करेंगे भाई आप सभी इस क्वेश्चन को, ठीक है जी। राकेश कुमार जी मेरे भाई, प्रिया गुप्ता, शमशाद सैफी जी, छोटू सिंह सर आपकी रिकॉर्डेड क्लास कहाँ मिलेंगी थोड़ा बताना जी। छोटू सिंह जी भाई आप प्लीज notebook academy हमारी ये एप्लीकेशन है, मैं थोड़ा सा बता दूं आपको, notebook academy, ठीक है ना, ये हमारी एप्लीकेशन है। कौन सी मेरे भाई? notebook academy, ठीक है ना, नोटबुक और मेरे भाई क्या एकेडमी, आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके, या आपको वहां पे हेल्पलाइन नंबर भी मिल जाएगा, ठीक है, हेल्पलाइन नंबर भी मिल जाएगा। तो आप वहां पे जाके रिकॉर्डेड क्लास का या लाइव क्लास का जो भी है, मतलब आप सारी चीजों को वहां पर पता कर सकते हैं। जी Preeti Ranga ji, very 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 good morning भाई, very good morning all of you. ज्यादा से ज्यादा संख्या में सभी मेरे छात्र जुड़ जाएंगे। और पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, बहुत ही शानदार question. Ji Geeta Yadav ji, most welcome, most welcome, most welcome. चलिए भाई क्वेश्चन नंबर 1 आपके सामने है। देखो ये आपको एक फिगर दिया है, उसमें क्वेश्चन ने बताया कि P और Q, P और Q आपका गिवन है मेरे भैया कितना 13 सेंटीमीटर, और ये बता रहा है PR कितना है आपका 12। तो मेरे भाई आप जानते हैं कि ये 12 और 5 यानी ये क्या है आपका लंब, और ये क्या है आधार, और ये क्या है आपका कर्ण। तो आप जानते हैं ये 5 हो जाएगा। बताओ क्यों होगा, सभी को पता होगा। जी Manu Sharma ji very good morning, Shilpi classes जी भाई सभी दोस्तों को मेरी तरफ से फिर अगेन गुड मॉर्निंग। अब आप सीधे क्वेश्चनों की तरफ चलेंगे, कोई बातचीत नहीं करेंगे अब हम, ठीक है जी। चलो भैया अब ये 12 5, तो ये क्या होता है भैया, ये 5 12 का ट्रिपल 8 होता है क्या 13, यानी 13 12 5। तो हमारा यानी आधार क्या हो जाएगा 5। आप जानते हैं क्या मेरे भाई, sine theta plus tan theta का मान आपको बताना है। तो आपने एक चीज पढ़ी होगी मेरे भाई, क्या, लाल बटे का, बताओ पढ़ा है या नहीं पढ़ा? ठीक है, नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, ये क्लास में नहीं हुआ है इसलिए नहीं हो रहा सर, चलिए कोई बात नहीं। जी प्रिया देवी जी बिल्कुल बिल्कुल, very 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 good morning. चलिए वीर राजपूत जी का भाई आंसर आ भी चुका है, बहुत शानदार। तो देखो मेरे भाई कैसे करेंगे, समझना आप इस बात को, ठीक है। चलो देखो ला, यानी ये क्या है साइन, और ये कॉस, और ये क्या होगा आपका टेन। तो यानी साइन थीटा आपका क्या होगा, लंब बट्टे कर्ण। तो लंब कितना है मेरे भाई बताओ आपका, लंब कितना है आपका 12 और कर्ण कितना है 13। तो यानी ये कितना हो जाएगा आपका साइन थीटा 12 बट्टे 13। और टेन थीटा आपका क्या होगा, तो टेन थीटा होगा मेरे भाई आपका लंब बट्टे आधार। तो लंब कितना है आपका 12 और आधार कितना है 5, तो यानी ये कितना हो जाएगा आपका 12 बट्टे 5, यही तो होगा। और इनको बस क्या करना है आपको ऐड करना है। क्वेश्चन ने यही तो पूछा है, एमटीएस का एग्जाम कब होगा? मंजू कुमारी जी जब सबका एग्जाम होगा तब ही आपका एग्जाम होगा, आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। फिलहाल आपका जो फोकस होना चाहिए ना वो आपकी तैयारी पर होना चाहिए, ओके जी। मनु शर्मा जी अब मुझे क्या करना है भैया, देखो 65 में यहाँ पे एलसीएम ले लूंगा, आपने कहा जी, तो नीचे तो 65 आएगा, नीचे 65 आएगा। अभी मैंने पूरा कैलकुलेट नहीं किया, ध्यान देना, मैंने पूरा कैलकुलेट नहीं किया, मैं सिर्फ ऑप्शन पे गया, क्योंकि नीचे तो 65 का आना तय है लगभग, तो यानी नीचे 5 नहीं होगा, यहाँ पे भी 5 नहीं होगा, यहाँ पे 13 नहीं होगा। चलो एक बार भाई कर ही लो, वैसे तो डी की ज्यादा पॉसिबिलिटी है, ठीक है, डी ऑप्शन की ज्यादा पॉसिबिलिटी है, आप देख भी पा रहे होंगे। तो 13 पंजे 65 और 5 का 12 में मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना हो गया 60, 5 का करोगे 13 में और 13 ढाई 130 और 13 दूनी दूनी 26, यानी ये कितना हो जाएगा 156, और इसमें इसको जोड़ोगे तो मेरे भाई ये आ जाएगा 216/65। तो मेरे भाई इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, DSSSB driver का एग्जाम का क्लास करवाएं सर। जी बिल्कुल मेरे भाई, आप DSSSB के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस क्लास को ले सकते हैं, ये क्लास आपके लिए बेनिफिट होगी। आप एक बात को समझो, बात की गहराई को समझो कि मैथ्स का मतलब मेरे भाई मैथ्स होता है। अब जहां पर परसेंटेज आना है तो भाई परसेंटेज ही आएगा, कुछ और तो पूछा नहीं जाएगा। बात समझ रहे हो? परसेंटेज का मतलब यहाँ पर परसेंटेज होगा, ओके। मेंसुरेशन का मतलब मेंसुरेशन होगा, ट्रिगो का मतलब ट्रिगो होगा, ओके, क्लियर है जी। तो मैथ को तो भाई आपको सबसे ज्यादा फोकस किस पर करना चाहिए आपको मैथ पर, क्योंकि मैथ के साथ साथ आपके और भी जैसे रीजनिंग रहा, ठीक है ना, और मैथ्स क्लियर होगा तो आपका माइंड भी क्या होगा भाई, बूस्ट होगा, एकदम अच्छे से वर्क करेगा। तो option number D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक और शानदार क्वेश्चन कि एक टब को भरने के लिए, बहुत ही शानदार क्वेश्चन, ध्यान से करना, सावधानी हटी मेरे भाई दुर्घटना घटी। क्या कि एक टब को भरने के लिए 20 बाल्टी पानी की आवश्यकता होती है। आपने कहा जी बिल्कुल सही बात है। उसी टब को, यानी टब तो वही है सेम है, उसी टब को भरने के लिए कितने मग पानी की आवश्यकता होगी, यानी ये पूछ रहा है। अब देखो बाल्टी और मग, आप ऐसे समझो, ये क्या है आपका मग और ये क्या है आपकी बकेट यानी बाल्टी है, ठीक है, और ये क्या है आपकी, ये मेरे भाई आपकी बकेट है। आपने कहा जी भैया अब इनके रेशियो की बात होगी कहां पर, क्योंकि इसने बोला यदि मग की क्षमता बाल्टी की क्षमता का 2/5 है, कितना है मेरे भाई, बाल्टी की क्षमता का 2/5 है, इसका मतलब बकेट आपकी 5 है तो मग कितना है 2। और एक बात बताओ भाई, बकेट की इफिशियंसी कितनी है 2, और इसको 20 बाल्टी पानी की आवश्यकता है, तो यानी एक भाई एक की इफिशियंसी कितनी है 5, तो 20 बाल्टी के लिए मतलब कितना होगा, यानी 20 बकेट कितनी होंगी, तो यानी इनका टोटल वर्क एक तरीके से 100 के रूप में काम करेगा। आपने कहा जी। अब क्वेश्चन बोला है मेरे भाई क्या कि इसी टब को भरने के लिए ना कितने मग पानी की आवश्यकता होगी, तो भैया मग की क्षमता कितनी है 2, यानी इसी बाल्टी को भरना है ना तो कितने मग, तो मग मेरे भाई 2 भर रहा है, यानी कितने मग में भर जाएगा, तो आपको 50 मग ऐसे करके डालने पड़ेंगे तो वो पूरी बाल्टी भर जाएगी, यानी A option is the right answer. Shilpi classes 8 नहीं होगा, 8 नहीं होगा भैया, 8 8 8 कर रहे हैं आप सभी, कर क्या रहे हैं, 8 नहीं होगा, 50 मग। भैया बाल्टी बड़ी होती है, मग होता है छोटा। एक टब, एक बात बताओ, आप कॉमन सेंस की बात सोचो कि एक टब को भरने के लिए 20 बाल्टी पानी की आवश्यकता है। भैया बाल्टी वो 20 बाल्टी में एक टब है, टब तो दोनों बार सेम है या नहीं, आप ये बताओ। एक टब जो है 20 बाल्टी में भरा जा रहा है और उसको यदि मग से भरना है तो वो 8 मग में भर जाएगा। आप कॉमन सेंस लगाइए इस बात के लिए, ठीक है ना। तो वो क्या 8 में भर जाएगा, तो 8 तो मेरे भाई होगा ही नहीं, ये तो सबसे पहले कट होगा ऑप्शन।
ठीक है। अब 40 और 50 की बात है तो वो मैंने यहाँ पे बता दिया। इसकी इफिशियंसी है 1 की 5, तो भैया 20 बाल्टी में कितना होगा भैया उस टब में? आप एक बात बताओ, एक बाल्टी में 5 आ रहा है तो आपको 20 बाल्टी टब में डाल रहे थे, तो यानी कितना भाई उसमें जाएगा, 100 लीटर पानी जाएगा, यानी उस टब में 100 लीटर पानी जाएगा एक तरीके से। यानी टोटल वर्क आपका कितना है 100। उसको मेरे भाई मग की क्षमता कितनी है 2, तो मग जो है एक बार में 2 पानी डाल रहा है तो 100 पानी डालने के लिए उसको 50 बार ऐसे करना पड़ेगा। आपने कहा जी, तो option number A is the right answer. Okay, चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाई प्लीज सेशन को आप सभी शेयर करते जाइएगा अपने सारे दोस्तों में। ओके, और सेशन अगर अच्छा लगे तो सबसे लास्ट में आप क्या करें मेरे भाई, सबसे लास्ट में जी सर 50 होगा। ओके ओके, चलिए भाई ये कह रहा है 150 लीटर वाइन और पानी के मिश्रण में 20% पानी है, कितना पानी और मिलाया जाए ताकि पानी नए मिश्रण का 25% हो जाए। यानी नए मिश्रण में पानी कितना हो जाए भाई, 25% हो जाए। नया जो मिक्सचर होगा ना उसमें पानी कितना हो आपका 25% हो। बताओ भाई कितना आंसर होगा। डेविड जी मेरे भाई, शिल्पी क्लासेस जी बिल्कुल 50 होगा। प्रियंका एसपी, संध्या माथुर, मनु शर्मा, प्रिया गुप्ता, शिल्पी क्लासेस, शमशाद सैफी जी, गीता यादव, वीर राजपूत जी भाई सभी साथी मेरे आंसर करेंगे इस क्वेश्चन का एक बार। ओके जी भैया 150 लीटर की वाइन है, 150 लीटर में 150 लीटर का क्या है वो एक कोई मिक्सचर है जिसमें वाइन और पानी के मिश्रण में 20% पानी है। देखो ये क्या है आपकी वाइन, ऐसे समझो, और ये क्या है आपका वाटर, ठीक है, आपकी नहीं सॉरी, ठीक है ना, ऐसे समझो ये वाइन है और ये वाटर है, इसका जो मिक्सचर है ना इसमें 20% पानी है। तो 20% की मेरे भाई फ्रैक्शन आप जानते हैं कितनी होती है, 20% की फ्रैक्शन होती है 1/5। इसका मतलब यदि इसमें एक पानी है मेरे भाई, किसमें से मेरे भाई, तो इसमें बताना ये टोटल है ना, ये टोटल होगा तो मेरे बताना भाई, मेरे भाई वाइन कितनी होगी, 4 होगी। वाइन कितनी होगी, 4 होगी या नहीं होगी? आपने कहा जी। भैया ये तभी तो टोटल 5 बैठेगा, आपने कहा जी। अब ये कितना है, ये कितना है वाइन और वाटर, ओके, तो टोटल में 20% पानी है, मिश्रण की बोल रहा है ना उसने, मिश्रण में 20% पानी है। कितना और पानी मिलाया जाना चाहिए ताकि नए मिश्रण में मेरे भाई ताकि पानी जो है नए मिक्सचर में 25% हो जाए। 25% का मतलब 1/4, यदि टोटल 4 है ना तो पानी मेरे भाई कितना 1, और ये कितना होना चाहिए आपका मिक्सचर, यानी वाइन कितनी होगी 3। आपने कहा जी। कितना पानी मिलाया जाना चाहिए, क्वेश्चन ने इस बात को बोला है। एक बात बताओ, जब भी यहाँ पर ना ये मिक्सचर का क्वेश्चन है, ध्यान रखना इस प्रकार के क्वेश्चन का मेरे भाई क्या होगा, देखो क्या होगा कि जो मिलाया जाता है ना, जो मिलाया जाता है सिर्फ उसी को मिलाएंगे, बाकी हम किसी से छेड़छाड़ नहीं करेंगे।
बाकी हम किसी से छेड़छाड़ नहीं करेंगे। इसका मतलब भैया वाइन को तो न तो निकाला गया ना मिलाया गया, तो वाइन तो आपकी सेम रहनी चाहिए, यानी वाइन का जो रेशियो पहले था वही रेशियो अब होना चाहिए। तो आपने देखा मेरे भाई कि यहाँ पर वाइन 4 है, यहाँ पर 3 है, ठीक है, यहाँ पर 4 है, यहाँ पर 3 है। तो आपने कहा भैया वाइन को तो सेम करो, तो वाइन को सेम करने के लिए 3 का मल्टीप्लाई ऊपर और 4 का नीचे कर दो। जब 3 का यहाँ पे किया है तो मेरे भाई 3 का ही यहाँ होगा और 4 का ही यहाँ होगा। आपने कहा जी। तो देखो वाइन यहाँ पे कितनी हो गई 12, अब 12, वाटर कितना था 3 और अब कितना हो गया 4। अब देखो ये कितना है 4 और 3 7 और ये कितना है 10, यानी आपका जो मिक्सचर है ये 7 और वाटर कितना 3 10, यानी 10 यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको पहले 150, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी बताओ 15, एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी 15, ठीक है ना, एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी 15। शमशाद सैफी जी, अरे भाई देखो 4 तिया, अच्छा सॉरी 4 और 4 तिया 12 होगा भाई, माफी चाहता हूं, ये 4 तिया 12 और 12 और 3 15, यानी 15 यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है मेरे भाई 150 दे रखी है, ठीक है ना। मैं इसको 4 और 3 7 कर गया, 4 तिया 12, 12 और 3, यानी मिक्सचर कितना है 15 का, क्वेश्चन बता रहा है 150 का, यानी एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी 10। अब क्वेश्चन कह रहा था कितना पानी मिलाया जाए, तो भैया बताना हमने पानी कितना मिलाया है, ये 3 एकन 3 और ये 4 एकन 4, यानी पानी हमने एक यूनिट मिलाया है और एक यूनिट की वैल्यू तो हम पहले ही निकाल चुके हैं 10, तो यानी आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, A option is the right answer. A option भैया 10 लीटर 10 लीटर 10 लीटर, जी बिल्कुल वेरी गुड, बहुत शानदार, ठीक है जी भाई। मीना, मनु शर्मा, गीता यादव, शमशाद सैफी जी भाई बहुत शानदार भाई, और भी साथी सभी आंसर करेंगे जी भाई, मेरे सभी साथी एक बार आंसर करेंगे। ओके क्लियर है या नहीं? आप कहेंगे जी बिल्कुल क्लियर है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मयंक शर्मा जी बहुत शानदार मेरे भाई, एक और मेरे भाई शानदार क्वेश्चन, आप क्वेश्चनों को देखो एक बार भाई, क्वेश्चनों को देखो आपका दिल खुश हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि तीन भिन्नों का, तीन भिन्न है यानी तीन फ्रैक्शन है, उनका ऐड तीनों भिन्नों को जोड़ने पर 5 आता है। वो कह रहा उनमें से एक कितनी है, एक सही 7/12 है, जबकि अन्य दो भिन्नों का अनुपात, यानी ये अन्य दो जो फ्रैक्शन है ना उनका है मेरे भाई क्या रेशियो, उनका है रेशियो। तो ये पूछ रहा तीनों भिन्नों में सबसे बड़ी भिन्न बताओ मेरे भाई। बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन, ठीक है ना, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, और शायद आप ऐसा क्वेश्चन पहली बार देख रहे होंगे। करिए इस क्वेश्चन का आंसर करिए, आपको सब समझ आ जाएगा। भैया एक बार लेवल चेक करो, लेवल चेक करो मेरे भाई, भ्रम में मत रहो, ठीक है। काल्पनिक दुनिया से निकल के ना वास्तविक दुनिया में आओ, पेपर में क्या आता है। ओके जी करो भाई इस क्वेश्चन को करो, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है ये, एकदम लाजवाब क्वेश्चन मेरे भाई। करो इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे सभी।
करेंगे भाई, ठीक है। चलिए भैया मैं बताता हूं। देखो तीन भिन्नों का योग कितना है 5। अब उनमें से एक आपको दे रखी है, तो देख बताना, जैसे मान लिया मैंने ये पहली भिन्न है, तो पहली भिन्न क्या होगी, 12 एकन 12 और 7 19/12 होगी। आपने कहा जी 19/12 होगी। अब मेरे भैया 12 एकन 12 और 7 19/12 होगी या नहीं? अब मेरे भैया इनका बताना, इनका क्या दे रखा है आपको, 27 और 14 कितने मेरे भाई, इन अन्य दो भिन्नों का अनुपात कितना है, यानी ये जो दो भिन्न है ना इनका अनुपात है आपका, इसका है 14 और थर्ड जो है इसका है मेरे भाई आपका 27। आपने कहा जी ठीक है। अब इनका योग कितना है, आपने कहा जी बिल्कुल 12 है। कितना है मेरे भाई, 12 है। ओके, अब आप ऐसे समझो 12 का, देखो ये क्या है, एक बार दोबारा पढ़ो, तीन भिन्न है, इनका टोटल कितना है 5, उनमें से एक कितनी है, एक सही 7/12, तो 12 कन 12 और 7 19/12 जी बिल्कुल। जबकि अन्य दो भिन्नों का अनुपात कितना है 14 और 27 है। आपने कहा जी। तीन भिन्नों में सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है, तो ये मेरे भाई सेकंड का रेशियो है, ये थर्ड भिन्न का रेशियो है, ठीक है। अब 19/12 है, ओके। अब एक बात बताना मेरे भैया, ये कितना होगा, इन दोनों का टोटल कितना होगा 41, या फिर आप इसको ऐसे कह सकते हैं क्या मेरे भाई 41, इनको तीनों को जोड़ोगे तो ये कितना हो जाएगा 19, 41 और 19 मेरे भाई 60, ठीक है 60। रुको भाई एक सेकेंड, ये क्वेश्चन तो कहीं टाइपिंग तो गलत नहीं हुई, एक बार भाई इसको करना सर, दूसरे कलर से लिखूं, कलर की दिक्कत आ रही है इस पर, व्हाइट पे, ब्लैक होता ना तो फिर बिल्कुल एकदम सही आता वो। ओके बताइए, 9/4 HET Meena मंजिल शिल्पी क्लासेस जी। मैंने दूसरा कलर ले लिया। अब ये बैकग्राउंड तो वाइट ही रहेगा, क्योंकि इससे अगर मैं छेड़छाड़ करूंगा ना तो ये फिर ये क्या करेगा, ये दिक्कत करेगा फिर मुझे। ओके ठीक है जी भाई, इस क्वेश्चन को अभी थोड़ी देर के लिए ना होल्ड ऑन करो भाई, अब ये मुझे एक बार चेक करना पड़ेगा, ठीक है जी। या तो फिर ये मेरी ही दिमाग से आउट हो रहा है कि अन्य दो अनुपात इतने दे रखे हैं और इनमें सबसे बड़ी संख्या पूछी है, भिन्न पूछी है। आप इसको भाई थोड़ी देर के लिए आप इसको होल्ड ऑन करिए, ठीक है, जब तक आप भाई नेक्स्ट क्वेश्चन करिए, एक और शानदार क्वेश्चन, ठीक है भाई। इसको थोड़ा सा बस मैं देखता हूँ एक बार। 19/12 जी, 19/12 तो है ही वो। अच्छा बड़ी भिन्न 19/12 तो नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि इतना तो आइडिया लग रहा है। सर तीनों का योग 5 तो दिया हुआ है जी, तीनों का योग 5 दिया हुआ है, सही बात है।
ठीक है भाई, एक बार चलो इस क्वेश्चन को करो, मैं अभी उस क्वेश्चन पर आता हूं, जस्ट वेट। ठीक है, अब क्वेश्चन है आपका 5 कि निम्न में से किसका वर्गमूल एक परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या का मतलब कह रहा है क्वेश्चन, ठीक है, रेशनल नंबर है। क्या है मेरे भाई? रेशनल नंबर है। और रेशनल नंबर आप जानते हैं p बटा q की फॉर्म में होता है, p बटा q की फॉर्म में होता है। तो आप एक बात बताओ, वर्गमूल क्या होता है? तो देखो पॉइंट के बाद में मेरे भाई क्या होना चाहिए? अब देखो ये 2 है, 2 कभी नहीं हो सकता, 0.5, 0.5 है ना ये। अब एक बात बताओ मेरे भाई, ये पॉइंट के बाद में ये 2 स्थान है और पॉइंट के बाद में ये यहाँ पे क्या होगा? 0, ठीक है ना। अब ये 36 है, अब बताना बी, सी और डी, ठीक है। तो बी अपने आप कट गया, क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि किसी भी संख्या का इकाई अंक, किसी भी संख्या के वर्ग का इकाई अंक क्या नहीं हो सकता, 2, 3, 7 और 8, ये नहीं हो सकता। इसका मतलब इकाई अंक 8 नहीं होगा, इकाई अंक 2 नहीं होगा। ओके जी, प्रीति प्रीति रंगा जी बिल्कुल, यानी 0.36, तो ए ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि मेरे भैया पॉइंट है ना, तो यहां से हटाओगे तो क्या होगा मेरे भाई? 50। आप जानते हैं कि किसी भी संख्या का 1 से लेके जो आपके लास्ट के डिजिट बनते हैं ना, 1 से लेके 24 तक के स्क्वायर के बनते हैं, ध्यान रखना। कभी भी आप कोई भी स्क्वायर ले लो तो 1 के स्क्वायर से 24 के स्क्वायर के बीच में जो लास्ट के 2 डिजिट बनेंगे ना, वही इसका क्या होता है मेरे भाई, वही इसका परफेक्ट स्क्वायर के लास्ट के 2 डिजिट बनेंगे हमेशा, किसी का भी आप चेक कर लेना। तो इसीलिए कहते हैं कि 1 के स्क्वायर से लेके 24 का, और 24 में 5 6 और बढ़ा देते हैं, तो हम कहते हैं ना कि 1 से 30 तक के स्क्वायर याद होने चाहिए, तो 1 से 30 तक के स्क्वायर याद होने चाहिए, उसका रीजन यही है। ओके, क्लियर है? आप कहेंगे जी ठीक है भैया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। चलो अगला क्वेश्चन ये है मेरे भाई, इस क्वेश्चन को करो एकदम शानदार तरीके से, ठीक है भाई। ये एक और लाजवाब क्वेश्चन है, एक और लाजवाब क्वेश्चन है मेरे भाई, करो आप इस क्वेश्चन को, ठीक है भाई। देख लेना यहां पर भी क्वेश्चन पूरा घुमा रहा है, ठीक है ना। X जो है क्या कर रहा है, एक कार्य को 3 दिन में कर सकता है, और Y उसी कार्य का 3 गुना, Y उसी कार्य का 3 गुना 8 दिन में कर सकता है, और Z उसी कार्य का 5 गुना मेरे भाई 12 दिन में कर सकता है। आपने कहा जी। यदि उन्हें प्रतिदिन 6 घंटे कार्य करना हो तो वो कितने समय में कार्य को पूरा कर सकते हैं? एक बार भैया इस क्वेश्चन को करो आप, ठीक है जी भाई। भाई क्लास को भाई शेयर करो, क्या हुआ, काफी ठंडे पड़ गए आप। जब आप लोग ही क्लास में नहीं आओगे तो फिर बताओ क्या होगा भाई। आप लोग क्लास को शेयर वगैरह किया करो, जोड़ो भाई अपने साथियों को ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि आपका कंपटीशन उनके साथ होगा तो फिर आपको भी अच्छा लगेगा, आपको भी आनंद आएगा। ओके, करिए भाई इस क्वेश्चन का आंसर करिए। टाइम एंड वर्क का एक बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, किसका मेरे भाई? टाइम एंड वर्क का, टाइम एंड वर्क का एक बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है। करो भाई इस क्वेश्चन को करो, आंसर करो इसका। इसके लिए मिलते हैं आपको मात्र और मात्र 20 सेकंड, ठीक है जी भाई ऑप्शन नंबर ए ए ए, भाई ए सबका आ रहा है और मुझे लग रहा है ए है बिल्कुल गलत। मिशन एसएससी भाई, संध्या माथुर जी, गीता यादव नहीं आया सर। चलिए भाई अब देखो ये कह रहा है एक्स जो है एक कार्य को 3 दिन में कर सकता है। ध्यान देना है इस वाले क्वेश्चन पर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे भाई। एक्स जो है एक कार्य को कितने दिन में कर सकता है? आपने कहा भैया 3 दिन में। और वाई उसी कार्य के 3 गुने कार्य को, भैया एक बात बताना, ये तो एक कार्य को हम यानी एक दिन का काम लिख रहे हैं ना, तो इधर भी तो एक दिन का काम होगा। तो वाई उसी कार्य का 3 गुना काम 8 दिन में कर रहा है। भाई 3 गुना काम कितने दिन में कर रहा है, यानी 8 दिन में कितना कर रहा है ये बताओ। 8 दिन में कर रहा है 3 गुना, तो यानी एक दिन में कितना करेगा, तो आप कहेंगे 3/8 करेगा। यानी हम कैसे निकाल रहे हैं एक कार्य को 3 दिन में, एक कार्य निकाल रहे हैं ना, आप कहेंगे जी। तो ये कितना हो जाएगा आपका 3/8 हो जाएगा। आप ऐसे ही इसको निकालोगे तो मेरा भाई 8 जेड उसी कार्य का 5 गुना 12 दिनों में, जेड उसी काम का 5 गुना मेरे भाई कितने में, 12 में, आपने कहा जी, तो ये कितना हो जाएगा 5/12। अब आपको ये बात समझ आई नहीं आई कि मैंने 3/8 क्यों किया, मैंने 5/12 क्यों किया? बोलो क्लियर है? आप कहेंगे जी बिल्कुल क्लियर है। ओके, अब भैया टोटल वर्क निकालो, तो टोटल वर्क देखो नीचे यहाँ पे क्या होगा 1, तो 1 8 और 12, यानी 1 8 और 12, यानी टोटल वर्क हो गया आपका 24। यहां से करोगे तो मेरे भाई ये कितना आ जाएगा 8, 3 8 तिया 24 और 3 तिया ये कितना हो जाएगा 9, 12 दूनी 24 और 5 दूनी ये कितना हो जाएगा 10। ठीक है, क्लियर है? आप कहेंगे जी बिल्कुल क्लियर है। अब आप एक बात बताओ मेरे भाई, देखो शेयर करो भाई, कल इतने स्टूडेंट लाइव थे, इतने स्टूडेंट थे, आज क्या हुआ भाई आप सबको, आज क्या हुआ भाई? करो भाई। अब देखो ये टोटल भाई, टोटल वर्क कितना है 24, और इसको अगर ये तीनों मिलके करेंगे तो कितने में करेंगे, 9 और 8 17, 9 और 8 17 और 10 मेरे भाई कितना 27, 27 यानी 24/27 का मतलब आप इसको लिख सकते हो 3 से काटोगे तो 8/9। अब लेकिन मेरे भाई ये कह रहा है यदि उन्हें प्रतिदिन 6 घंटे कार्य करना हो, यानी इनको कितना काम करना है, प्रतिदिन 6 घंटे काम करना है, तो आप ये कह सकते हो 3 दूनी 6, 3 दूनी 6 और 3 तिया 9, यानी 8 दूनी 16/3 होगा, 16/3 होगा, क्योंकि प्रतिदिन 6 घंटे की और पूछा है। तो 16/3 का मतलब 5 तिया 3 पंजे 15 और 5 सही 1/3 घंटा, और 5 सही 1/3 घंटा को आप क्या लिख सकते हो, 5 घंटा 20 मिनट। बोलो समझ में आया नहीं आया, दोबारा बताएं। ठीक है, आपको बस ये वाली बात समझनी थी, बाकी ये काम तो हम पहले भी हर एक क्वेश्चन में करते ही हैं। ठीक है सर, इसका एलसीएम कैसे लिया बताना एक बार भैया, इसका अच्छा एलसीएम कैसे लिया, चलो मैं एक बार बताता हूँ, भैया पूछ रहे हैं, मैं दोबारा बताता हूँ इस क्वेश्चन को। ठीक है जी भैया, एक्स जो है देखो एक बात समझो, एक्स जो है एक काम को 3 दिन में कर रहा है और वाई जो है उसी कार्य का 3 गुना, देखो 3 गुना है और यहां पर एक कार्य है। ठीक है, तो मुझे तो एक गुने पे आना है, तो मेरे भाई ये कितना होगा, तो आप कहेंगे सर 3/8 होगा। और मैं थोड़ा दूर दूर लिख रहा हूं जिससे कि मैं आपको समझा पाऊं। जेड उसी कार्य का 5 गुना 12 दिनों में, तो यानी एक गुना कितने में करेगा मेरे भैया, तो 5/12 में करेगा। देखो एलसीएम कैसे लेते हैं, एक बात ध्यान रखना, एलसीएम कैसे लेते हैं मेरे भाई, तो एलसीएम लेते हैं आप हमेशा नीचे किसका लोगे, हर का लोगे, किसका लोगे मेरे भाई, हर का लोगे, हर का। तो हर क्या है, देखो यहां पर 3/1 मान सकते हो, तो 1 8 और 12 इनका लेते हैं हम एलसीएम, आपने कहा जी, तो 1 8 और 12 इनका एलसीएम कितना होगा, तो इनका एलसीएम होगा 24। ये 24 है आपका टोटल वर्क, ये क्या है, टोटल वर्क। अब हम क्या निकालेंगे भैया, इफिशियंसी निकालेंगे। तो देखो अब यहां से क्या करते हैं हम मेरे भैया, इसका तो देंगे इसमें ऊपर वाले का देंगे भाग, 3 3 अट्ठे और 8 एकन 8, आपने कहा जी नहीं, इसका करेंगे इसमें 3 है ये, ओके जी, तो यहां पर कितना आ जाएगा, 8 आ जाएगा, 1 ये कितना आ जाएगा 8, और ये कितना आ जाएगा 8 3 3 अट्ठे 8 8 64, 8 3 24। अच्छा मैंने उल्टा लिख दिया मेरे भाई, नहीं उल्टा नहीं लिखा, लिखा तो सही है, लिखा तो मैंने सही है बिल्कुल भाई, ये हो क्या रहा है आज, किसी एक कार्य को 3 दिन में कर सकता है, जी बिल्कुल सही है। एक कार्य को 3 दिन में, 3 गुने कार्य को 3 दिन में, 8 दिन में। अच्छा तो ये होगा मेरे भाई 1/3, ये कितना होगा 1/3 होगा, हमने उल्टा लिखा है। फिर 3 अट्ठे और ये कितना होगा 8 होगा। अब यहां पर कितना है ये, कितना है ये 8 दिन में कर रहा है और कितना गुना काम था 3 गुना, तो 8 तिया 24 और ये होगा 3 तिया 9 और ये होगा 12 दूनी 24 और ये होगा 5 दूनी 10। मेरे भाई अब सही है, पहले हमने गलत किया था, ठीक है जी। तो टोटल काम 24 है और इनकी टोटल एफिशिएंसी कितनी है 8 9 और 10, यानी कितनी है 27। और इसको भैया प्रतिदिन 6 घंटे, तो अब हमने इसमें इसको किस में चेंज कर लिया, यहाँ पर ये डेज थे और डेज से हमने कितने किस में चेंज कर लिया, आवर्स में चेंज कर लिया, यानी घंटे में चेंज कर लिया। हाँ कंफ्यूजन 1/3 करो जी मेरे भाई, 1/3 ही किया है मैंने, ठीक है जी, 1/3 ही होगा क्योंकि यहाँ पर तो जैसे जो प्रोसेस यहाँ पर है वही प्रोसेस यहाँ फॉलो होगी। ओके ठीक है भाई, ओके ओके। तो मेरे भाई डी ऑप्शन हो जाएगा। बाकी कैलकुलेशन हमने पिछले क्वेश्चन में भी कर, मतलब पिछली बार भी हमने करके दिखा दी थी। ओके चलिए भैया नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले ना इस वाले कौन सा था वो, चलो इसको भी देखते हैं पहले भैया, इसको ही देख लो एक बार, नहीं क्या फायदा फिर दोबारा से आपको दिक्कत हो, ठीक है। हाँ आज वैसे ही पेन रुक के चल रहा है ऑटोमेटिक। चलिए भैया अब देखो आप इस वाले क्वेश्चन को एक बार समझो क्या कि दो रेलगाड़ी हैं एक समान गति से चल रही हैं। एक बात ध्यान देना यहाँ पर, विपरीत दिशा में चलते हुए वे एक दूसरे को पार करने में 16.5 सेकंड का समय लेती हैं। यदि प्रत्येक रेलगाड़ी की गति ज्ञात करें, यदि दोनों रेलगाड़ियों की समान लंबाई 330 मीटर की है। एकदम अल्टीमेट क्वेश्चन भाई, बहुत शानदार, इसको तो मैं शानदार ही बोलूंगा। और एक वो फ्रैक्शन वाला क्वेश्चन भी बहुत शानदार है, ठीक है जी भैया। इस शानदार क्वेश्चन का आप आंसर करेंगे मजा आ जाएगा, सच बता रहा हूं। इस वाले क्वेश्चन का आप आंसर करेंगे। ओके जी भाई, लाइक्स वगैरह भाई बढ़ा दिया करो, ऐसे क्यों भाई इतना भेदभाव क्यों करते हो हमारे साथ जी, ठीक है जी भाई। एक क्वेश्चन मिसमैच हुआ है मुझसे, माफी चाहता हूं उसके लिए, लेकिन मैं उसको करवा के ही जाऊंगा, आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। मीनू नरवाल जी का आंसर आ चुका है 40 40। क्वेश्चन ने पूछा प्रत्येक रेलगाड़ी की गति ज्ञात करो, प्रत्येक रेलगाड़ी की 20 40 20 कर क्या रहे हो आप लोग भाई, मुझे तो गलत है भाई, अभी तक किसी का भी आंसर सही नहीं आया। इनका नाम है HET Meena, HET Meena 144 बिल्कुल गलत है। वीर राजपूत 20 गलत है। शिल्पी क्लासेस भाई बहुत शानदार, शिल्पी क्लासेस बहुत शानदार।
केवल शिल्पी क्लासेस का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। शिल्पी क्लासेस बहुत बेहतरीन भाई, जिनका भी डी आ रहा है मेरे प्यारे साथियों का, उनका एकदम लाजवाब आंसर है। देखो कैसे, एक बात समझो, मैंने विपरीत को मैंने देखो ब्रैकेट में क्यों बंद किया। विपरीत का मतलब क्या होता है, जब दो ट्रेनें एक दूसरे की दिशा में मतलब विपरीत दिशाओं में चलती हैं तो उनकी स्पीड ऐड होती है। तो जो 144 दे रहे थे ना भैया, तो वो जो 144 आ रही है ना, वो दोनों की ऐड होके आ रही है, ठीक है, दोनों की ऐड होके आ रही है। M/S में बनाया था, अच्छा M/S में बनाया था वो जी, लेकिन आपके ऑप्शन तो किलोमीटर पर घंटा में है ना, तो आपको इस बात का ध्यान रखना था। चलिए, दो रेलगाड़ी एक समान गति से चल रही है। अब इसने पूछा क्या है, स्पीड पूछी है, तो आप जानते हैं स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। आपने कहा जी। अब लेकिन स्पीड भी ये कैसी है, बस ये बात ध्यान रखनी है, स्पीड भी मेरे भाई ये रिलेटिव है, यानी दो ट्रेनों की क्या है, चाल जुड़ के आएगी, क्योंकि हमें यहां पर दूरी, तो दूरी मेरे भाई समान लंबाई यानी 330 मीटर, 330 मीटर का मतलब जब एक ट्रेन 330 की है तो दूसरी भी 330 की है, और जब एक ट्रेन दूसरी ट्रेन को पार करेगी तो आप कहेंगे जी ये दोनों एक दूसरे की लंबाई को पार करेंगी, यानी कि इनको कुल कितनी दूरी तय करनी होगी, तो आप कहेंगे 660 किलोमीटर की दूरी तय करनी होगी, किलोमीटर नहीं सॉरी मीटर की, ठीक है। और समय कितना है 16.5, समय कितना है 16.5, 16.5 को आप क्या लिख सकते हो मेरे भैया, 16 दूनी 32, यानी इसको आप लिख सकते हो क्या, 33/2, ठीक है, 33/2 और 2 पहुंच जाएगा ऊपर। आपने कहा जी 33 से काटोगे इसको 20 पर, और 20 दूनी कितना आ जाएगा, स्पीड आपकी आ गई 40 मीटर प्रति सेकंड। लेकिन क्या आप इस बात को समझ पा रहे हैं कि क्या ये केवल एक ट्रेन की स्पीड है? नहीं, ये दो ट्रेनों की स्पीड मिला के, यानी इनकी रिलेटिव स्पीड है ये 40 मीटर पर सेकंड, ठीक है। अब इस 40 मीटर पर सेकंड को आपको किस में बताना है मेरे भाई, घंटे में बताना है, तो 40 मीटर पर सेकंड से किस पे जाओगे आप, किलोमीटर पर घंटा पे, यानी 5, 18/5 करना पड़ेगा। 5 से काटोगे तो 8 पर, और 18 मट्ठे कितना आएगा 144। तो क्या मेरा आंसर 144 होगा? नहीं। क्यों? क्योंकि 144 ये दो ट्रेनों की है, दो ट्रेनों की स्पीड जुड़ के कितनी आ रही है 144, तो एक ट्रेन की स्पीड कितनी होगी, तो आप कहेंगे 72 किलोमीटर पर घंटा। क्या आप इस बात को समझ पा रहे हैं कि मैंने 144 का आधा क्यों किया? भाई मैंने 144 का आधा क्यों किया, क्या आप इस बात को समझ पा रहे हैं? बताइए भैया। 144 का आधा इसलिए हुआ क्योंकि ये रिलेटिव स्पीड की बात है, क्योंकि दो डिस्टेंस को मैंने ऐड किया है, दो डिस्टेंस को मैंने क्या किया है, ऐड किया है। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा मेरा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके चलिए भाई, अब आते हैं एक और शानदार क्वेश्चन आपका बोट एंड स्ट्रीम का है। बोट एंड स्ट्रीम का मेरे भाई, एक नाविक धारा के अनुदिश 5 मिनट में 1 किलोमीटर की गति से और धारा के विपरीत 1 घंटे में 6 किलोमीटर की गति से नाव खेता है, धारा का वेग बताओ। तो धारा आप जानते हैं, नाव को मैं क्या मानूंगा एक्स, और मेरे भैया धारा को मैं क्या मानूंगा, तो धारा को मानूंगा मैं वाई, ठीक है। धारा की दिशा में, धारा की दिशा में क्या होगा, तो आप कहेंगे धारा की दिशा में होता है x plus Y, और धारा के विपरीत क्या होगा, तो x minus Y होगा। ओके, लेकिन आपको यूनिट का ध्यान रखना है। कैसे, धारा के अनुदिश। मेरे भैया अब बताओ इनकी स्पीड निकालेंगे तो आप जानते हैं स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो भैया धारा के अनुदिश, अनुदिश का मतलब धारा के साथ, तो धारा के साथ जो स्पीड होगी वो x plus Y, और ये कह रहा 5 मिनट में 1 किलोमीटर, यानी 1 किलोमीटर जाता है वो 5 मिनट में, ठीक है, 1 किलोमीटर जाता है वो 5 मिनट में, और इस 5 मिनट को भी घंटे में चेंज करोगे तो 60 का भाग, और 60 कहां पे चला जाएगा ऊपर, तो यानी कि ये कितना हो जाएगा आपका 1/5 गुणा 60, यानी इसकी स्पीड कितनी आ गई, तो आप कहेंगे 12 किलोमीटर प्रति घंटा। बोलो, क्योंकि अब हमने इसको किसमें चेंज कर लिया भैया, ये किलोमीटर में है और ये घंटे में है, तो किलोमीटर पर घंटा हो जाएगी। आपने कहा जी। ऐसे ही मेरे भाई अब x minus Y निकालेंगे, तो x minus Y क्या होगा, धारा के विपरीत, तो ये 1 घंटे में 6 किलोमीटर जा रहा है, यानी कि 6 किलोमीटर जा रहा है 1 घंटे में, तो भैया ये भी किलोमीटर और ये घंटा, तो यानी इसकी स्पीड कितनी होगी, तो आप कहेंगे 6 किलोमीटर पर घंटा हो गई। तो यहां तो कोई दिक्कत नहीं थी, यहां पे थोड़ा सा आपको चेंज करना था। क्वेश्चन पूछ रहा भैया y की स्पीड बताओ, यानी धारा का वेग क्या है, तो आप धारा का वेग मेरे भाई बताओ कैसे बताएंगे, आप धारा का वेग कैसे बताएंगे, तो y मैंने आपको निकालना बताया था कि इन दोनों का सिर्फ डिफरेंस करना है, तो 12 और 6, यानी 12 और 6 का अंतर लो और इसका कर दो आधा, तो ये आपकी y की वैल्यू निकल के आएगी। तो 12 और 6 का, 12 और 6 का डिफरेंस कितना, 6, और 6 का आधा करोगे तो यानी कितनी आ जाएगी धारा की स्पीड, 3 किलोमीटर पर घंटा, यानी y की जो स्पीड है वो कितनी है, 3 किलोमीटर पर घंटा। C option is the right answer भाई, सी ऑप्शन, सी सी सी। बहुत शानदार। गीता यादव, शिवानी दलाल, शिल्पी क्लासेस, मंजिल, शमशाद सैफी, मनु शर्मा और वीर राजपूत। जी भाई वीर राजपूत मेरे भाई 4 नहीं होगी, 3 होगी, ठीक है, शायद टाइपिंग मिस्टेक तो नहीं है आपकी। संध्या माथुर 9 का सी, बहुत शानदार। प्रिया गुप्ता 3। भाई लाइव वॉचिंग बढ़ाइए प्लीज, कैसे भी करके बढ़ाओ, शेयर करो, कुछ करो, ओके जी भाई। इतने कम भाई नहीं, इतनी मेहनत कर रहे हैं, इतनी मेहनत के साथ मैं आपके साथ खड़ा हूं, एकदम बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन मैं आपके सामने लेके आ रहा हूं, तो भाई ऐसा तो मत करिए प्लीज आप, ओके। शेयर करते रहा करो भाई, जोड़ो सबको साथ के साथ। एक और बढ़िया क्वेश्चन, ज्यादा बढ़िया तो नहीं कहूंगा, नॉर्मल क्वेश्चन है, ठीक है, एकदम बेसिक क्वेश्चन है, नॉर्मल क्वेश्चन है। सर x minus Y समझ नहीं आया, x minus Y, अच्छा x minus Y जी, क्या नाम है इनका, अतीश शर्मा जी। x minus Y पता है क्या होता है, देखो धारा के विपरीत जाएंगे तो ये होता है x plus Y, और धारा के विपरीत जाते हैं तो x minus Y होता है धारा के विपरीत। धारा के विपरीत का मतलब ये होता है कि धारा इधर बह रही है, नाव इधर चल रही है, तो उनकी स्पीड क्या होंगी, रिड्यूस होती है, यानी कम होंगी। अब ये x minus Y यानी y समझ में नहीं आया या x minus Y समझ नहीं आया?
Y तो मेरे भाई ये क्या है, दो इक्वेशन बनती है ना, तो x plus Y 12 है और x minus Y 6 है, तो आप यहां से y की वैल्यू निकालोगे तो 3 ही आएगी। ओके, वो मैंने डायरेक्ट बता दिया। अगर x की वैल्यू निकालता तो मैं क्या करता, दोनों को जोड़ के और आधा कर देता, और y की वैल्यू चाहिए तो मेरे भाई क्या करूंगा, दोनों का अंतर लेके आधा कर दूंगा, तो x की स्पीड आ जाएगी 9 और y की आ जाएगी 3, जो कि y की 3 यहां पर आ चुकी है। ओके जी, क्लियर है जी मेरे भाई। आओ अब ये कह रहा एक परिवार में ना दो दादा दादी हैं, ठीक है, दो माता पिता हैं और 3 पोते पोतियां, तो कितने लोग हैं, 3 और 2 5 और 2 7 लोग हैं टोटल। भैया 7 लोग हैं। क्वेश्चन कह रहा है दादा दादी की औसत आयु कितनी है, यानी दादा और दादी, दादा और दादी, इनकी औसत आयु 67 है ना दो लोगों की, तो बताना इनका योग कितना होगा, तो आप कहेंगे 67 इंटू 2 होगा। फिर कह रहा माता पिता, यानी अब कौन है मेरे भाई, माता और पिता, इनकी औसत आयु कितनी है 35, तो ये भी दो लोग हैं, तो इनका योग कितना होगा 35 इंटू 2। ये कह रहा पोते पोतियों, 3 पोते पोतियों है ना, पोते पोतियां, पोते और पोतियां, तो इनकी भैया औसत आयु कितनी है 6, तो ये लोग कितने हैं 3, क्योंकि ये पहले ही बता दिया। अब क्वेश्चन में आप सिर्फ क्या करेंगे भैया, इनका योग निकाल लो, आप इनका टोटल निकालोगे मेरे भाई, क्या निकालोगे, इनका टोटल, तो ये कितना हो जाएगा 60 दूनी 120 और 7 दूनी 14, यानी ये 134, 35 दूनी मेरे भाई ये कितना 70 और 6 तिया मेरे भाई ये कितना 18। तो पूरे परिवार की औसत आयु क्या होगी, तो भैया पूरे परिवार को आप जोड़ लीजिए, पूरे परिवार को आप जोड़ेंगे तो ये कितना 200, 204 और 18 यानी 222, कितना 222, और 222 में कितने का मेरे भाई टोटल का भाग दे दोगे, क्योंकि औसत बराबर क्या होता है, कुल योग बट्टे कुल संख्या। औसत बराबर क्या होता है, यानी एवरेज बराबर क्या होता है, टोटल अपॉन संख्या। क्या होता है, टोटल अपॉन नंबर, यही तो होता है। तो टोटल कितना 222, कितने लोगों का है, 7 लोगों का, इसको भाग दे दो तो भैया देखो 7 दूनी 14, 7 तिया 21, ठीक है, 7 तिया 21, 1 7 1 7, यानी 31 सही 5/7, 31 सही 5/7, यानी कि बी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है जी भाई, शिवानी दलाल बी, शिल्पी मंजिल, मीनू नरवाल, कन्हैया गीतू, गीता यादव और वीर राजपूत, मनु शर्मा जी भाई बहुत शानदार। तो जिनका भी बी आ रहा है, सिंपल क्वेश्चन था, तो ये तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। ठीक है, आओ भाई अगले क्वेश्चन पर आओ। ये एक और शानदार क्वेश्चन है भाई, ये एक और बढ़िया क्वेश्चन है, इस पर ध्यान देना। ठीक है जी भाई, इस पर ध्यान देना एक बार। ये कह रहा है एक व्यापारी ने 90 सेब 900 रुपये में खरीदता है, यानी व्यापारी ने क्या किया मेरे भाई, 90 सेब खरीदे और 900 रुपये में खरीदता है। उसने पाया कि 10 सेब सड़ गए, ठीक है, 10 सेब सड़ गए और बेचे नहीं जा सके। उसने शेष सेब बेच दिए और कुल 20% का लाभ कमाया। अब आपको ये देखना है, ये जो 20% का लाभ है ये कुल पर कमाएगा, यानी ये कुल पर कमाना चाहता है। तो आप ये कहेंगे 900 का यानी 900 रुपये में 900 पे 20% का लाभ, तो आप कहेंगे जी 120/100, 120/100 यानी कि इसको काटा पीटी करोगे तो इसको ना 1080 में बेचने चाहिए। कितने में भैया? 1080 में। लेकिन हुआ क्या, आप एक बात समझो, 90 में से भैया 10 सेब तो सड़ गए थे, 10 सेब तो सड़ गए थे, आपने कहा जी, तो भैया आप बेचेगा कितने, 10 को तो हटा दिया, यानी 80 सेबों को कितने में बेचेगा, 1080 में। इसने ऐसा पहले से फिक्स कर लिया। जैसे मान लो हम कोई सामान लेके आते हैं, आपने बहुत से दुकानदारों को देखा होगा, हम कोई सामान लेके आते हैं तो क्या होता है, जैसे कुछ सामान टूट गया और हम लेके आए तो उसका सीपी कुछ और था, लेकिन अब अगर हम उतने में ही बेचेंगे तो हमें तो घाटा जाएगा। तो यानी अब हम क्या करेंगे भैया, हम अपना सेलिंग प्राइस थोड़ा सा बढ़ाएंगे, ठीक है। हम पहले से ही रेट फिक्स करेंगे कि हम किसी भी कीमत पर इससे तो कम देंगे नहीं, इससे कम देंगे तो घाटा है। तो वो वही घाटे को, तो वो यही कह रहा है कि यानी प्रत्येक सेब का जो एसपी है ना, अब वो क्या रखना चाहिए उसको। तो भैया 8 इससे इसको काटोगे तो ये आ जाएगा 108/8, 108/8, ठीक है। तो ये कितना होगा, 108/8 का मतलब आपका हो जाएगा 54, 54/4, और 54/4 का मतलब कितना होता है 13.5, यानी C option is the right answer. 108/8 का मतलब कितना हो जाएगा 13.5, ठीक है ना, 13.5, यानी उसका जो विक्रय मूल्य अब उसको कितने में बेचना पड़ेगा, कौन मेरे भाई, प्रत्येक सेब, एक सेब उसको 13.5 रुपए के हिसाब से बेचना पड़ेगा। क्लियर है बात या नहीं? ठीक है। तो ये 20% क्या था मेरे भाई, ये कुल पर था, कुल पर, तो इस बात का आपको ध्यान रखना था जी। क्लियर है या नहीं? आप कहेंगे जी बिल्कुल क्लियर है भाई। लाइव वॉचिंग की संख्या कम से कम कम से कम 30 तो होनी चाहिए भाई, ठीक है। ये तो यार मतलब ईमानदारी का रूल होता है, ठीक है, आप भी समझ पा रहे होंगे जी। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक और शानदार क्वेश्चन मेरे भाई। देखो भाई, देखो क्वेश्चनों के लेवल में कोई कमी नहीं हो सकती, आप ये नहीं कह सकती जी कि ऐसे ही, ठीक है ना। एक एक क्वेश्चन एकदम ईमानदारी से और बेहतरीन क्वेश्चन चल रहा है, आप इस बात को समझो। ये कह रहा दो समान त्रिभुजों का परिमाप, दो समान त्रिभुजों का परिमाप कितना है मेरे भाई, 30 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर है। आपने कहा जी। यदि पहले त्रिभुज की एक भुजा 9 सेंटीमीटर है तो दूसरे त्रिभुज की तदनुरूपी भुजा ज्ञात करो, ठीक है जी भाई। देखो कितना शानदार क्वेश्चन है भाई, और आप ये कह रहे हो कि पता नहीं क्या हो रहा है, ऐसे तो नहीं होगा ना सर। संजीव सर कब लाइव आएंगे, प्लीज रिप्लाई कीजिए। संजीव सर भैया किस बात के लिए लाइव आएंगे ये बता दीजिए, क्लासेज के लिए, बात करने के लिए, मतलब किस चीज के लिए लाइव आएंगे वो ये बता दीजिए आप मुझे, फिर मैं आपको बता दूंगा। ओके, मंजिल 6 6 6 6, बिल्कुल भाई बहुत शानदार। जिन भी साथी का 6 आंसर आ रहा है एकदम अल्टीमेट, एकदम लाजवाब भाई। देखो अब ये दो समान त्रिभुज हैं तो भैया जो इनके परिमाप का रेशियो होगा वही तो भैया इनकी भुजा का रेशियो होगा। आपने कहा जी।
ठीक है, वही भाई मेरे भाई क्या होगा, इनकी भुजा का रेशियो होगा। तो परिमाप का रेशियो कितना है इनका, 30, 30/20 का मतलब मेरे भाई 3/2 कह सकते हैं आप जी। जबकि इनमें से एक भुजा कितनी है, 9 है, तो दूसरी भुजा यानी आपको निकालनी है तो आप कहेंगे x। तो मेरे भाई ये 3 3 9 और 3 दूनी 6, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, 6। x की वैल्यू 6 का मतलब दूसरी भुजा आपकी कितनी हो जाएगी, 6 सेंटीमीटर। क्या आप इस बात की गहराई का मतलब समझ पा रहे हैं सर? बात करने के लिए भैया, बात करने के लिए आपको पता होगा संजीव सर डेली, मतलब डेली नहीं, एवरी संडे को वो लाइव चर्चा करते हैं। कल भी उन्होंने चर्चा की थी, ठीक है जी। विपुल यादव नाम है आपका, विपुल यादव नाम है, जो भी है भाई, ठीक है जी। भाई इनके क्या, अच्छा ऐसा क्यों किया भैया, संगत कोणों का जो अनुपात होगा वो क्या होगा, बराबरी तो होगा, क्योंकि दो समान कैसे हैं, दो समान त्रिभुज हैं आपके। ओके, तो 11 का क्या होगा मेरे भाई, B, option number B 6 centimetre, ठीक है भैया। बाकी आप जो है जो भी आपको जानकारी चाहिए, ठीक है सर, बात करने के लिए जी मेरे भाई मैंने आपको बता दिया। आप अगर बात करना चाहते हैं संजीव सर से तो आप हेल्पलाइन नंबर से वगैरह से, या उन्होंने एक अपनी कल वाली वीडियो में, कल जो रात उन्होंने वीडियो लाइव चर्चा वाली थी, उन्होंने अपना एक टेलीग्राम की एक पर्सनल आईडी दी है, आप वहां पर भी जाकर उनको मतलब डायरेक्ट पर्सनल मैसेज कर सकते हैं, किस पर, टेलीग्राम पर, ठीक है। ओके जी भाई, ओके thank you. चलिए भाई अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए, देखो एक और शानदार क्वेश्चन, देखो ये लैंग्वेज पे आधारित है, बाकी कुछ नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है ये भी। ओके जी, रतन के पास मेरे भाई क्या है, 240 रुपए थे। तो भैया रतन के पास कितने रुपए थे, आपने कहा 240 जी। उसमें से उसने एक तिहाई रकम किसको दे दी, अमल को दे दी। अब उसने अमल को दे दी तो उसके पास कितनी बची मेरे भैया, इसका 2/3 बचा, यानी 1/3 था, 1/3 जी बिल्कुल ओके मेरे भाई। 240 का मेरे भाई कितना, 2/3, आपने कहा जी। 240 का 2/3 यानी 1/3 आपने उधर दिया तो आपके पास रिमेनिंग कितना बचा, 2/3। तब कह रहा तब रतन ने अपने पास जो कुछ बचा था, तो भैया बताना रतन के पास तो यही बचा, इसका आधा हिस्सा कमल को दे दिया। भैया आधा हिस्सा यानी 1/2 कमल को देगा तो उसके पास तो फिर भी आधा बचेगा, यानी इसका आधा उसको दे दिया तो इसका आधा ही उसके पास बचेगा, यानी इसका कितना बचेगा, 1/2। तो 1/2 यानी आप इसको बस भैया कैलकुलेट कर लीजिए। कैसे कैलकुलेट करेंगे, 3 दूनी 6, 6 से काटोगे कितना 40 पर, और 40 दूनी मेरे भाई कितना 80, यानी कि अभी रतन के पास में कितना पैसा है, तो अभी रतन के पास में भैया ऑप्शन नंबर सी पैसा है, ठीक है जी मेरे भाई, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार जी। प्रसन्नजीत ठाकुर जी मेरे भाई, कन्हैया गीतू सी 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 सी, बहुत शानदार जी बिल्कुल यादव जी, मैं आपकी परेशानी समझ सकता हूँ, आपको कोई ना कोई परेशानी ही होगी मेरे भाई, तभी आप इस प्रकार से, ठीक है जी। क्या नाम है मेरे भाई, अतीश मेरे भाई, कोई दिक्कत नहीं भैया। आप देखो किसी को प्रॉब्लम हो सकती है ना, तो थोड़ा सा मैनेज करना पड़ता है, ठीक है ना जी भाई। कल को कोई ये ना कहे कि हमारे साथ में ये हुआ, ओके। हाँ, इसीलिए मैं भाई कमेंट पढ़ रहा हूँ, कमेंट के साथ साथ मैं सारी चीजों का ध्यान रख रहा हूँ। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, भैया कर लोगे इस क्वेश्चन को? चलो कोई दिक्कत नहीं। यदि √2 बराबर कितना है आपका 1.4142 है, तो 7/3 प्लस √3 प्लस √2 का दशमलव के शुद्ध दो अंकों तक, कहां तक मेरे भाई, दो अंकों तक का आपको मान बताना है। आप जानते हैं मेरे भाई, क्या आप इस क्वेश्चन को नहीं कर सकते? बच्चों जैसा क्वेश्चन है ये तो, कि 7/3 प्लस √2। अब इसको कैसे सॉल्व करते हैं आप जानते हैं ना, कैसे सॉल्व करेंगे इसका भाई, क्या रेशनलाइजेशन करके, यानी क्या भैया इंग्लिश थोड़ी मेरी कमजोर है तो इसको बोलते हैं हम परमेयीकरण, इतना मुझे पता है, ठीक है। इंग्लिश में क्या बोलते हैं थोड़ा सा मिसमैच हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं जी। विकुल यादव जी कोई बात नहीं मेरे भाई, अतीश भाई जी बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है भाई, हो जाता है, ठीक है। अब किसी की हो सकता है भाई जेन्युइन ही प्रॉब्लम हो तो भाई कह नहीं सकते, ओके। तो इसका हमें क्या करना है, परमीकरण करना है, और परमीकरण हम करते हैं क्या मेरे भैया, इसके जस्ट अपोजिट से। तो मेरे भाई आप क्या करेंगे, इसको करेंगे 3 माइनस √2, यानी 3 माइनस √2 से ऊपर मल्टीप्लाई और 3 माइनस √2 से नीचे मल्टीप्लाई। तो ये सिंपल क्वेश्चन है, आप कर लोगे और आंसर आ भी रहा है, आंसर आ भी रहा है कितना मेरे भाई, 1.59, ऑप्शन नंबर ये। सर ये क्वेश्चन नहीं हुआ जी, क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है, ऑप्शन नंबर ए जी भाई, ओके। तो भाई सिंपल क्वेश्चन है, बस केवल आपको क्या करना है भैया, पांचवी छठी क्लास में अगर आपने परमेयीकरण पढ़ा होता तो फिर कोई दिक्कत नहीं आती। ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सही है, ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा सही है, आप इस क्वेश्चन को पढ़ो फिर एक बार भैया इसका लेवल बताओ कि जी मजा आ रहा है या नहीं आ रहा। कि एक व्यक्ति ने 1600 रुपये में दो साइकिलें खरीदी हैं, ठीक है, एक व्यक्ति ने 1600 रुपये में दो साइकिलें खरीदी हैं, एक साइकिल को उसने मेरे भाई 10% के लाभ पर, दूसरी साइकिल को उसने 20% के लाभ पर बेच दिया। अब क्या हुआ, यदि वह, देखो कंडीशन, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, लैंग्वेज को देख के डरना नहीं कि इतना बड़ा क्वेश्चन है क्या होगा, ठीक है। यदि वह पहली साइकिल को 20% के लाभ पर और दूसरी को 10% के लाभ पर बेचता तो उसे 5 रुपए अधिक प्राप्त होते। यानी यहां पर क्या किया इसको ना, इसने इंटरचेंज किया। इंटरचेंज मतलब कि पहले 10% का लाभ और फिर दूसरी को 20% के लाभ की बजाय अगर अब ये क्या करे कि पहली को तो 20% के लाभ पर और दूसरी को 10% के लाभ पर बेचे तो उसको 5 रुपए अधिक प्राप्त होंगे, ठीक है ना, अधिक प्राप्त होंगे। तो अब हम इसमें क्या कर सकते हैं मेरे भाई, देखो पहली साइकिल को पहली साइकिल को 10% के लाभ पर और दूसरी साइकिल को मेरे भाई कितने पर, 20% के लाभ पर, ठीक है, दूसरी को 20% के पर। अगर ये क्या करे मेरे भाई, ये क्या करे, अगर अब ये ऐसा करे मेरे भाई, कैसा कि वह पहली साइकिल को 20% के लाभ पर और दूसरी को मेरे भाई 10% के लाभ पर, दूसरी को 10% के लाभ पर, तो इसको ना इससे 5 रुपए अधिक प्राप्त होते हैं। तो आप ये कहेंगे थोड़ा सा यहाँ स्पेस कम है, इधर ही लिखना पड़ेगा भाई, ठीक है, थोड़ा छोटा छोटा लिखते हैं, यहाँ पे लिखते हैं, यहाँ आ जाएगा सही। देखो पहली साइकिल को उसने क्या किया, पहली साइकिल को 10% के लाभ पर और दूसरी साइकिल को मेरे भाई 20% के लाभ पर, दूसरी साइकिल को 20% के लाभ पर। और फिर उसने दोबारा में क्या किया, अगर वो अब पहली साइकिल को 20% के लाभ पर बेचे और दूसरी साइकिल को मेरे भाई 10% के लाभ पर बेचे, ठीक है, तो उसको 5 रुपए अधिक प्राप्त होंगे, ठीक है ना, उसको 5 रुपए अधिक प्राप्त होंगे। ये दोनों बराबर होंगे या नहीं होंगे? आपने कहा जी सी आ रहा है भैया, सी आ रहा है। देखो अभी तक तो मुझे नहीं लग रहा किसी का आंसर सही होगा, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा भैया, first percent first percent, second percent second percent कर सकता हूं या नहीं? अब देखो इसको आप इधर लेके जाओगे तो भैया ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 10%, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा आपका, इसको आप इधर लेके आओगे तो ये हो जाएगा आपका, ये भी आपका 10%, ठीक है, और ये किसके बराबर होगा मेरे भाई, 5 के, ठीक है, यानी फर्स्ट प्लस सेकंड, यानी इसका कितना है, ये 1/10 होगा ना, 10% यानी 1/10। तो आप यहाँ पर फर्स्ट प्लस सेकंड, और जब 10 नीचे आएगा तो 5 के साथ मल्टीप्लाई करेगा, तो फर्स्ट प्लस सेकंड यानी आप इसको 50 लिख सकते हो या नहीं, कोई दिक्कत। अब क्वेश्चन ने यही तो पूछा था, क्या पूछा था, देखो 10% 10%, आप इस बात को समझ रहे हैं, 10% को कॉमन ले सकते हैं, तो अंदर क्या बचेगा, फर्स्ट प्लस सेकंड बचेगा, लिखा नहीं है मैंने बस, लेकिन आप समझ लेना, तो अंदर बचेगा फर्स्ट प्लस सेकंड। अब एक 10% का मतलब 1/10, तो 10 जाके कहाँ पे मल्टीप्लाई होगा, उधर 5 में होगा, तो आप ये कह सकते हैं फर्स्ट प्लस सेकंड यानी कितना होगा, 50। और क्वेश्चन ने यही तो पूछा था, दोनों साइकिलों के क्रय मूल्य का, दोनों साइकिलों के क्रय मूल्य का अंतर ज्ञात करें, दोनों साइकिलों के क्रय मूल्य का अंतर, अंतर अंतर आएगा या फिर ऐड आएगा, एक बार रुको भाई चेक करने दो। फर्स्ट प्लस सेकंड, जी बिल्कुल फर्स्ट प्लस सेकंड, इसको हम इधर लेके जाएंगे, इसको हम इधर लेके जाएंगे। अच्छा जी बिल्कुल, हाँ मेरे भाई देखो अब ये फर्स्ट को ना हम इधर लेके गए थे, जी बिल्कुल हो गया, इस सेकंड को इधर लेके, इस सेकंड को भी इधर लेके गए थे तो माइनस, ठीक है, और ये माइनस, तो मेरे भाई माइनस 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 यानी ये साइन जो है इनके क्या होंगे, चेंज ही होंगे, ठीक है, साइन चेंज होंगे क्योंकि ये माइनस का 5 है ना। सर एक बार और समझा दो। जी बिल्कुल मेरे भाई रुको, ये कंफ्यूजन हो गया यहाँ पर। देखो आपने इसको, हम क्या करेंगे, इनको पक्षांतर करो, पक्षांतर का मतलब यानी एक एक साइड में लेके जाओ इन सबको। देखो इसको इस साइड में लेके जाओगे, देखो पहले आप फर्स्ट को ले जाओ, तो फर्स्ट तो मेरे भाई पॉजिटिव ही आ जाएगा, तो ये बचेगा फर्स्ट का 10%, आप इसको इधर लेके जाओगे ना, आप इसको इधर लेके जाओगे तो मेरे भाई क्या होगा ये बताओ। आप इसको इधर लेके जाओगे तो ये होगा, ये प्लस का है, इधर जाके माइनस का, तो ये होगा माइनस के 10% ऑफ सेकंड, और ये किसके बराबर है मेरे भाई, माइनस के 5 के। तो माइनस आप कॉमन लोगे ना, यहाँ से क्या लोगे, माइनस कॉमन लोगे, तो ये माइनस, ये प्लस, और ये क्या हो जाएगा, ये भी प्लस हो जाएगा, यानी कि ये उल्टा हो जाएगा एक तरीके से। तो ये फर्स्ट, ये सेकंड माइनस फर्स्ट, ऐसे ही तो होगा, सेकंड माइनस फर्स्ट, तो ये किसके बराबर होगा, 5 के। 10% को आप यहाँ से कॉमन ले लोगे तो ये 1/10, तो second minus first, second minus first कितना हो जाएगा, 1/10 है ना। 10% का मतलब कितना होता है, क्या आप नहीं जानते? 10% का मतलब 1/10, तो 10 जाके इधर 5 में मल्टीप्लाई करेगा तो कितना आ जाएगा, 50। ठीक है, तो मेरे अकॉर्डिंग तो भाई 50 होगा, 25 गलत आ रहा है भाई। जिनका भी आंसर 25 आ रहा है, क्यों कैसे 25 आ रहा है, 25 तो नहीं आना चाहिए। HET Meena sir 25, मुझे नहीं लगता इसका 25 होगा, 50 ही होगा इसका। ठीक है, HET Meena ji please आप एक बार चेक कर लेना, ठीक है जी, 50 होगा मेरे अकॉर्डिंग तो। चलिए भाई अगला क्वेश्चन, 6 किलो चाय के साथ, देखो अब ये क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 15, और आज का ये लास्ट क्वेश्चन है आपका, ठीक है, आज का ये लास्ट क्वेश्चन है। एक बार आप ध्यान से समझ लो कि एक व्यापारी दो प्रकार की चाय, टाइप 1 400 रुपये प्रति किलोग्राम और टाइप सेकंड यानी 300 रुपये प्रति किलोग्राम की दर से उन्होंने 2 किलोग्राम को 1 किलोग्राम टाइप के साथ मिलाया। अब वह मिश्रण को 400 रुपये प्रति किलोग्राम में बेचता हो तो 6 किलोग्राम चाय बेचने पर व्यापारी को कितना लाभ हुआ होगा, ये कह रहा है sir 25। HET Meena ji please आप एक बार चेक करिए, ओके। चलिए भैया अब देखो ये कह रहा है टाइप 1, यानी ये क्या है आपकी टाइप 1 है और ये आपकी टाइप 2 है, ठीक है। दो प्रकार की चाय है, पहली चाय को मेरे भैया कितने को, 400 को, और दूसरी चाय है उसकी 300 रुपये प्रति किलोग्राम की। ये 400 रुपये पर केजी है, ये 300 रुपये पर केजी है। अब उसने कहा 400 रुपये प्रति किलोग्राम और इसको उन्होंने 2 किलोग्राम टाइप 1 को और टाइप सेकंड के साथ मिलाया। अब वह मिश्रण को 400 रुपये प्रति किलोग्राम के साथ बेचता है। अब ये क्या है, देखो मुझे यहाँ पे भी फिर कोई ना कोई मिस्टेक लग रही है। He mixed 2 kg of type 1 with 1 kg of type 1। अच्छा यहाँ पर इसका मतलब ये तो 2 kg है और ये कितनी है, 1 kg है, ठीक है। अच्छा 1 किलोग्राम ये ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो ये कितना होगा टाइप 1 यानी आपका 800 और ये कितना होगा आपका 300। भैया 400 रुपये पर केजी की 2 किलो है तो कितना 800 मूल्य होगा। 300 रुपये पर केजी की 1 किलो रेट है तो यानी ये कितना होगा भैया 300। अब देखो वही मेरे भाई, क्या वेटेज एवरेज, वेटेज एवरेज क्या आप जानते हैं, तो 800 और 300 मेरे भाई 1100, और टोटल क्वांटिटी कितनी है तो आप कहेंगे मेरे भाई 3, 1100 बट्टे 3। अब 1100 बट्टे 3 है। अब ये कह रहा वह मिश्रण को ना 400 रुपये प्रति किलोग्राम में बेचता है, 400 रुपये प्रति किलोग्राम में बेचता है। तो मेरे भैया 400 अब ये क्या है, ये वेटेज एवरेज है, तो इसमें से 1100/3 आप करके देख लो, तो एक केजी की निकल के आ जाएगी या नहीं निकल के आएगी कीमत। 1 केजी की 400 या 1200, और 1200 में से 100 घटाओगे, 1200 में से 1100 घटाओगे तो 100/3 आ जाएगी। कितनी मेरे भैया, 100/3। अब 100/3 6 किलोग्राम बेचने पर, यानी एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई मेरे भैया, 1 किलोग्राम की वैल्यू आ गई 100/3। आपने कहा जी। अब आपको चाहिए कितना मेरे भाई, 6 किलोग्राम, तो 6 किलोग्राम के लिए मेरे भैया 100/3 इंटू 6, तो ये कितना आ जाएगा, 100 दूनी 200, 100 दूनी 200, यानी डी ऑप्शन होगा। डी किस किस का आ रहा है भाई, सभी का डी आ रहा है। HET Meena, Shilpi classes. क्या आप इस बात को समझ पाए भैया, एक केजी यानी एक यूनिट की वैल्यू क्या होगी 100/3, तो 6 किलो की, यानी 6 किलो की बात आपसे पूछ रहा है। 1 किलो की आप पहले ही निकाल चुके हैं, तो 6 किलो की कितनी होगी भैया, 100 छिक्का 600, ऐसे भी कर सकते हो, 100 छिक्का 600 और 600 का भैया एक तिहाई करना है तो कितना हो जाएगा, 200 हो जाएगा। जी गीता यादव, मंजिल, शिल्पी क्लासेज, मीना, प्रिया गुप्ता, संध्या माथुर जी, वीर राजपूत जी मेरे भाई 200। 200 क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी का हो जाएगा। ठीक है जी भैया, एक क्वेश्चन था आपका जो मतलब अभी डाउट में था, उस क्वेश्चन को मैं एक बार फिर से देख लेता हूं। ठीक है जी भाई, बाकी तो कोई और क्वेश्चन मुझे नहीं लग रहा कि बचा है। ठीक है भैया, हाँ ये वाला क्वेश्चन था, इस वाले क्वेश्चन को भाई आप एक बार बाउट ए नहीं ये वाला था, ठीक है भैया, इसको एक बार चेक कर लेते हैं। ठीक है, आओ भाई, इसका शायद आंसर भी आ चुका था, हाँ 9/4 आ चुका था मंजिल, बिल्कुल। तीन भिन्नों का योग कितना है, 5 है। अभी कह रहा है एक कितना है भैया, एक सही 7/12, तो 12 कन 12, 12 कन 12 और 7, ये कितना हो गया 19/12। अब मेरे भैया एक बात बताओ, ये तीनों का योग है, ये किसका है भाई, ये एक है। अगर इस तीनों के योग में से आप इसको घटा दोगे एक भिन्न को, तो आपको दो भिन्नें और पता चलेंगी, और उन दोनों भिन्नों का रेशियो दिया है, यानी उन दोनों भिन्नों का आप इसको बी भिन्न मान लो और इसको सी मान लो। इन दोनों का आपको रेशियो दिया है कितना, 14:कितना मेरे भाई, 27। तो यहां इस तीनों के टोटल में से इस भिन्न को घटा दोगे तो ये दो भिन्न मिलेंगी आपको, तो 12 पंजे 60 और 60 में से 19 घटाओगे तो ये आ जाएगी आपकी 41/12। ये दो भिन्नों का योग है 41/12। आप रेशियो में देखोगे तो 27 और 14 कितने, 41, यानी इन दोनों भिन्नों का कितना है 41। 41 की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको, 41/12। तो एक यूनिट की वैल्यू क्या होगी, तो आप कहेंगे 1/12, यानी ये जो बी भिन्न है ना, बी, देखो ए भिन्न तो आपको क्लियर दे रखी है, ए तीन भिन्न है ना, तो मैंने तीन भिन्नों को मान लिया ए बी सी, आप ऐसे समझो। तो पहली भिन्न तो मेरे भाई क्लियर है 19/12 है, अब दूसरी भिन्न बताना क्या होगी, तो जब एक यूनिट की वैल्यू 1/12 है तो 14, यानी 14 है ना, तो ये कितनी होगी 14/12 हो जाएगी। और तीसरी भिन्न कितनी हो जाएगी मेरे भाई 27/12। तीसरी भिन्न कितनी होगी 27/12। इसीलिए मैंने कहा था भैया रुक जाओ, अभी हो सकता है कि इसमें कोई ना कोई दिक्कत हो, ठीक है जी। अब मेरे भाई इस क्वेश्चन को समझो। अब इसमें पूछ रहा कौन सी भिन्न बड़ी है बताना, तो 19/12, तो ये कितनी बार जाएगा? देखो जब भी आपको फ्रैक्शन पता करना हो बड़ी कौन सी है, तो एक एक जीरो बढ़ा लो सब में, एक एक जीरो बढ़ा लो। 12 से काटोगे तो देखो 12 एकन 12 कितने बचे मेरे भाई 7, और 12 पंजे 60, ये यहाँ पे कितना आ गया 15। इसको काटोगे तो देखो 12 एकन 12 कितने बचे 2, और 12 एकन 12 यानी ये तो 11 रहा। इसको काटोगे तो 12 दूनी 24, कितने बचे 3, और 12 दूनी 24 यानी ये 22 बार गई। तो सबसे बड़ी भिन्न पूछी थी, तो सबसे बड़ी भिन्न का मतलब 27/12, और 27/12 का मतलब कितना होता है क्या आप जानते हैं? 27/12 का मतलब ऑप्शन में तो है नहीं, तो 12 दूनी 24 कितने बचे 3/12, और 3/12 का मतलब 1/4, ठीक है। तो आपकी जो सबसे बड़ी फ्रैक्शन है वो कितनी है 2 सही 1/4, यानी कि भैया डी ऑप्शन क्या है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। 9/4 मनु शर्मा, यस सर ऐसा किया था, अच्छा ओके जी। वो ना तब मेरे ना ये वाली बात समझ में नहीं आई थी कि इनका ये है तो ये ऐसे क्यों, ठीक है ना जी, लेकिन मैं इस बात को नहीं समझ पाया था। अच्छा ये इन दोनों का रेशियो का टोटल है, यानी ये दो भिन्नों का क्या है, इनके रेशियो का टोटल है। ओके क्लियर है। तो भाई जो डाउट था जो रह गया था वो मैंने अब करा दिया आपको, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। बताइए भाई आपको क्लास कैसी लगी, नंबर ऑफ क्वेश्चन कैसे लगे? नंबर ऑफ क्वेश्चन आज कम है, ठीक है, लेकिन इनका लेवल कैसा लगा क्वेश्चन का, एक बार बिल्कुल दिल से बताना कि क्वेश्चन का लेवल आपको कैसा लगा। 15 क्वेश्चन है, एकदम अल्टीमेट क्वेश्चन है सभी, ओके जी, और मिक्स क्वेश्चन है आपके, एडवांस के भी थोड़े थोड़े मिक्स हैं और अर्थमेटिक, ओके। बताइए भाई बताइए। तो फिर कल मिलते हैं सुबह इसी टाइम 9 बजे। तब तक के लिए मेरे भाई आप सभी अपना ध्यान रखेंगे, खुश रहेंगे जी। Shilpi ji thank you, thank you so much ji. Manzil ji best session, okay, बहुत अच्छी क्लास थी सर, thank you. Okay आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद, लेवल मस्त था सर, ऐसे ही करवाना जी। मनु जी बिल्कुल, लेकिन आपके आंसर, आप मंजिल शिल्पी क्लासेस काफ़ी आज वो नहीं आई, प्रिंस वर्मा क्लास में नहीं आई, उनके भी आंसर एकदम मस्त आते हैं भाई, एकदम गोली की स्पीड से आते हैं, ठीक है। दिव्या चौधरी भी क्लास में नहीं आ रही हैं, ठीक है। काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको मैं मतलब नाम से जान गया हूं कि ये मतलब कंटिन्यू क्लास करते ही करते हैं और इनका आंसर भाई आप सब भी ना एकदम क्या किया करें भाई अच्छे से। सर आज थोड़ा स्लो था जी मेरे भाई, वो थोड़ा स्लो इसलिए हो गया क्योंकि बीच में एक क्वेश्चन ने बीच में क्वेश्चन ने ही हमें दिक्कत कर दी थी, उस क्वेश्चन पर थोड़ा सा टाइम कंज्यूम हुआ। और फिर आज क्लास मेरे भाई लेट भी तो शुरू हुई है, कम से कम 12 से 13 मिनट तो क्लास लेट शुरू हुई है यहाँ पर टेक्निकल इशू की वजह से। ओके, तो इस वजह से मेरे भाई नंबर ऑफ क्वेश्चन आज कम है, क्योंकि अब दूसरी क्लास होनी है तो फिर मुझे भैया छोड़ना पड़ेगा इस टाइम। ओके, चलिए तो भाई आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद भैया, क्लास अच्छी लगी हो और अपने साथियों का ना सुबह 9 बजे लेके आया करो, कल की क्लास में इससे भी और बेहतरीन आपको देखने को मिलेगा और बेहतरीन लेवल, ठीक है, बस टेंशन मत लो। और कल की क्लास में पूरे 20 क्वेश्चन करेंगे हम, टारगेट हमारा रहेगा 20 क्वेश्चन करने का। ओके, चलिए भाई सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार भैया, आप सभी खुश रहें, मस्त रहें और सुबह को 9 बजे जुड़ना ना भूलिएगा। ओके जी भाई, thank you.